चमत कारी पांच उपाए बताऊंगी आपको जो जुड़े हुए है कववे से हमारे श्रात पक्ष के अंदर कववे को भी एक विशेश जगा दी जाती है ऐसा क्यों को पित्रों का रूप माना चाहता है कहते हैं कि पित्र जो है वो कववे के रूप में आते हैं कुट्टे के रूप में आते हैं गाएं के रूप में आते हैं मुझे कभी-कभी ऐसा लगत तो उन्होंने हर चीज को न साइंटिफिकली ऐसे हमारे साथ जोड़ा कि हम मजबूर हो जाते हैं ये सोचकर ओहो वैसे तो गाएं को मारेंगे, गाड़ी चलाएंगे और गाएं को मारतो ही चले जाएंगे, कुट्टा के उपर से गाड़ी निकाल लेंगे, कउओं को अगर ब बरातरों के नौ दिन में देवी की तरह पूचा जाता है, कब समझेंगे हम लोग ये बात कि ठीक है, किसी का बत्रड़ी होता है तो उसका विशेश महत्व होता है, लेकिन जिस दिन आप लोग ये समझ गये न, जब भी हम सुभा सो कर उठते हैं, वो दिन हमारा जनम दिन ह होता है, लेकिन हम साल में एक ही दिन पर टिक कर बैढ़ गए हैं, आईए, कम से कम आप इन दिनों में ही इन श्रादों के समय पर ही या महीने में पढ़ने वाली अमावस वाले दिन ही ये बात समझ लीजी किन उपायों को करें, कवोई से जुड़े पांच महा चमतकारी आते हैं, गोलियों गोलियों जैसे, चीक है, उसके अंदर चुपा दिया और वो दही जाकर आपने कवों को खिलाने, जब कवोई दही के अंदर से छुपा हुआ मीठा रजगुला खाएगा ना, तो वो आपको बड़ी दूआ देगा, वो बड़ा खुश होगा, आपके प जरमतकारी उपाए बतारे हूं, यू केंडू एवरी डे ओन अश्राद, अदर्वाइस यू केंडू अन अमावस, आप हर रोज कर सकते हैं सोला दिन में, या नहीं तो कम सकम हर अमावस पे कर सकते हैं, आपको बड़ा सकून मिलेगा और पितर दोश बाए बाए हो जाएग तो उस दिन आपको अपने पर सयम रखकर, भूके रहकर, बिना कोई भूजन करें, सबसे पहले पंडित को खिलाना है, पितरों की तस्वीर के आगे रखना है, कववे को गाए को और उसके बाद आपको स्वेम खाना है, कववे को खिलाए बिना नहीं खाना, राकी जी होगा, धेर इकठा हो रहा होगा, वहां कववा जरूर होगा, पांचमा और खास उपाय, एक डोने के अंदर मीठा पानी, कववे के लिए, जहां बहुत सारे कववे बैठे होए हो, वहां मीठा पानी रखकर है, और मीठे पानी में अपना चेहरा देख लीजेगा, आपको इस रादों के पंदरा सोला दिन में से एक दिन भी करतीजे, आपके पित्र आपसे बेहत खुश हो जाएंगे, नमस्कार सुस्वागत, वल्कम अभी नंदन, मैं हूँ डॉक्टर वायराकिय, और आगए है आपके पोटलियों का सीजन, पोटलिया बिल्कुल तयार है, और आपने तो अब देखी लिया कि किस शिद्दत से हम पूजा करवाते हैं, जब हमने बारा जोती लिंगों की पूजा कराई, आपकी पोटलियों की पूजा चालू है, चल रही है लगातार और अब आपको हम पहले नवरातरे पर पोटली डिस्पैच कर रहे हैं, अपने एड पोटली जितनी चोटी है उतनी चमतकारी है, यह पोटली आपके पास पहुंचेगी, कैसे रखना है, कब रखना है, सब आपको पता चल जाएगा, नैशनल, इंटरनाशनल जहां भी आप हैं, तुरंथ हमें पोटली के लिए संपर्क करें, क्योंकि लिमिटेट पोटली आ ह कहीं आपका नंबर रहना जाए, फिर बाद में सौरी, हान जी, प्लीज दे दीजे राकी जी, यह मुझसे नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं अकेली हूँ और बहुत सारी पूजाएं होती हैं, लगातार भादों में भी पूजाएं चल रही हैं, पित्र पक्ष की पूजाएं चल रही हैं, तो अपनी पोटली के लिए और तुरन दे, मेरी असिस्टेंट को कॉल करें, अगर वो कॉल नहीं उठाती है, तो आप एक वाइस मेसेज हमारे वाटसप पर छोड़ने, कि आपको यह पोटली चाहिए, इस पोटली को हम आपके घर बीचवाएंगे, धन बर से और पोटली के क्या चमतकार हैं, मैं नहीं बताऊंगी, फिशले साल की वीडियो जाकर शेयर करिए, 2020 राखी जी की वीडियो पोटली और उस पर कमेंट्स पढ़िए, भागी तो आप सब जानते हैं, जो मेरे परिवार का हिस्सा है, वो जानते हैं कि यह पोटली नहीं, चम अगवान से आपका विश्वास उठ चुका है, टैरो के 78 कार्ड खोलेंगे भविश्य का राज, सरकारी नौकरी से हैं आप को सो दूर, कुंडली जगाएगी, कुंडली जागरन, कुंडली बताएगी आपका भविश्य, उपर से यह जादू हवाएं, उपरी हवाएं, जा बदलवाईए, मैं हूँ डॉक्टर वायराखी, आप मुझसे बात कीजे, फोन कीजे, आपकी जिन्दगी के अंदर आएगा जबर्दस बतलाव जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से चुटका रहा, नहीं मिल रही मन चाही नौकरी, तूट गया है विश्वास, सास से आपकी बिल्कुल नहीं बनती, और खतम हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है, टैरों के 78 कार्ड खोलेंगे भव भविश्य का राज, सरकारी नौकरी से हैं आप को सो दूर, कुंडली जगाएगी, कुंडली जागरन, कुंडली बताएगी आपका भविश्य, उपर से ये जादूी हवाएं, उपरी हवाएं, जादू, टोना, तंत्र, विद्याएं, पती, पतनी और वो, करना होगा कीजिए, फोन कीजिए, आपकी जिन्दगी के अंदर आएगा जबर्दस बतलाव झाल